हालो काईज, वल्कम बैक टू माई चैनल शिबूस किचन आज मैं आपको मक्की की रोटी बनाना सिखाऊंगी जो लोग हाथ पे बनाते हैं उनके लिए तो काफी इजी है लेकिन जो लोग हाथ पे नहीं बना सकते हैं उनके लिए मैंने एक मैथट रखा है और काफी इजी मैथट है वो मैं आपको हाथ पे बनाने के बाद बताऊंगी कि आप किस तरह से इसे इजी मैथट से बना सकते हैं क्योंकि सर्दियों में मक्की की रोटी है जो बहुत पसंद आती है और हमन करता है कि सर्दियों में मक्की की रोटी रोज खाएं तो मैं आपको पहले हात पे बनाना सिखाती हूँ कैसे बनाना है mans दो रोटी के लिए मैंने डाला है इसमें मैंने गुनगुना पानी ऐड़किया है सरदी को मौसून है तो आप पानी गुनगुना ही यूज करें और इस बात का ध्यान रखें कि मक्की का आटा जब भी आप लेते हैं तो किसी खुले बरतन में लें इसके लिए टाइट बरतन यूज ना करें क्योंकि आटा जो अच्छे से गूंधना होता है और इसको गूंधने के लिए हमें खुले बरतन की ही नीड होती है और इसमे पानी थोड़ा-thोड़ा एड़ करना है और इस तरहा का ताना का ता रगना ना ज़ादा हाड और ना जधा सौफ्ट व हो बिल्कुल नॉर्मल हो ताकि मक्य की रोटी जो असानी से बन जाए और आटे को बहुत ही अच्छे से इस तरह से आपने सौफ्ट करना है ताकि रोटी बनाते वक्त बिल्कुल भी इसमें क्रैक ना हो और कहीं से भी रोटी है जो वो तूटे ना तो इस तरह से इसे आपने बहुत अच्छे से मसलना है और आपने अपने हाथ का जो लास्ट का हि लेकिन ज्यादा पानी नहीं डालना है नहीं तो ज्यादा यह सॉफ्ट हो जाएगा जिससे रोटी नहीं बनेगी और इस तरह से आपने इसे मसलना है और इसे बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट करना है जितना ज्यादा सॉफ्ट होगा उतनी ही मक्की की रोटी अच्छी बनेगी त तरह से इसे round कर लेना है और इस तरह से अपनी fingers से इसे tap करना है आपने round shape में ही आप देख सकते हैं बिल्कुल भी कहीं से ये crack नहीं हो रही है और इसे finger से इसी तरह से आपने tap करते रहना है और जो second hand है जो उसकी finger से आपने इसे इस तरह से support देनी है तांकि कहीं से भी ये crack न और हल्का सा पानी यूज कर लेना है यहां पर होई और साइड चेंज कर लेनी है और इस तरह से इसे करना है फिर बाद में इसे दोनों हैंड से इस तरह से गोल कर लेना है ताकि बिल्कुल भी क्रैक ना हो अगर आपको लगती है थोड़ी सी क्रैक हो रही है तो आप इस मक्की की रोटी है तो पतली अच्छी लगती है इस बात का ध्यान रखें कि मक्की की रोटी ज़्यादा मूटी ना हो आप देख सकते हैं मैंने कौफी पतली बनाई है और मैं उसको शिखने के लिए रखतिया है और यहाँ पर मैं इसको आटे को फिर से थोड़ा सा सोफ्ट कर रही हूं जितना ज्यादा सॉफ्ट होका रोटी उतनी ही अच्छी बनेगी और इसे हाथ में लेके भी आपने इस तरह से गोल कर लेना है देखिए यह सिख गई है मैंने यहां पर साइट चेंज कर ली है और अब यहां पर मैं देशी घी लगाऊंगी आप चाहें तो बटर भ इसके मक्की की रोटी जो बनाई है दोनों साइट्स पे देशी घी लगा दिया है आप देख सकते हैं काफी अच्छी रोटी है जो सिख गई है इसे थोड़ा अच्छे से से शेक लें ताकि यह कच्ची ना रहे आप देख सकते हैं रोटी बनके रड़ी हो गई है और अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी यहाँ पर मैंने टीशू पेपर यूज किया है ताकि जो एक्स्ट्रा घी है वो जो थोड़ा निकल जाए और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है यह हाथ पे तो हर कोई ट्राइ कर लेता है लेकिन अब मैं आपको दूसरा मेथट बताऊंगी यहाँ पे मैंने पोलो थीन लेह है जो हर घर में बड़ी ही इसली आपको मिल जाएगी अब यहाँ पे फ्रेश रेपर होता है जो उसे भी यूज कर सकते हैं आप थोड़ा सा नीचे सुखा अटा लगा लें इससे रोटी चिपकेगी नहीं और लेकिन उपर आपको अटा यूज नहीं करना है मैंने जो है दूसरा पेडा जो लिया है इसको भी इस तरह से गोल कर लिया है आप चाहें तो गोल करें नहीं त अपने Fingers से इसे टैप कर लिया है उपर आपने हलका सा पानी ही यूज करना है और अपनी Fingers की हैप से इस तरह से बढ़ा कर लेना है आप देख सकते हैं कि पन्नी पर बिल्कुल हाथ के जैसी बनी जैसी हमने हाथ से बनानी सिखाई है आपको और कहीं से क्रैक नहीं और और मैंने इसकी साइट्स में देसी घी यूज किया है अब मैंने यहां पे देसी घी लगा लिया है ताकि यह नीचे से चिपके ना और इसे स्पून के हैप से मैंने इस तरह से साइट इसकी चेंज कर दी है यहां पर मैंने चिम्टा यूज कर लिया आप चाहें तो स्पून भी ले सकते हैं लेकिन मैंने हैंड को यूज नहीं किया है मैंने चिम्टे की हैपसे से चेंज कर लिया है या पे मैंने गैस का फ्लेम है जो लो रखा है अगर आप लो फ्लेम पे बनाएंगे तो बहुत ही ज्यादा अच्छी सिक्केगी रोटी हाई फ्लेम पे थोड़ी जलने का वो डर रहता है अगर आप लो फ्लेम पे बनाएंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और बाद में आप इसे थोड़ा हाई कर सकते हैं फ्लेम को और मैंने दोनों साइट्स पे रोटी के घी लगा दिया है और ये दोनों साइट्स से बहुत अच्छे से सिख गई है आप देख सकते हैं बहुत अच्छी बनी है और इसे भी मैं प्लेट में निकाल लूँगी और आप देख सकते हैं कि पिल्कुल भी कोई डिफरेंट नहीं है कि हमने हाथ से बनाई है या पोलोथीन पे बनाई है दोनों इक्वल लग रही है यह देखिए और अब आप इसे गरमा गरम साग के साथ सर्व कर सकते हैं और मक्की की रोटी के साथ साग मिल जाए तो क्या बात है टेस्ट बहुत अच्छा आएगा तो आई होग कि आपको मक्की की रोटी बनाने की रस्पी बहुत पसंद आई होगी उन लोगों को खास कर जिनको हाथ पे पनानी नहीं आती है मैंने बहुत इजी मेथड आपको बताया है आप इसे घर पे ज़रूर ट्राइ करें और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें बाबाए